हेलो फ्रेंड्स, welcome to my YouTube channel IICT institute. आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल IICT institute में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज की यह वीडियो उन सभी भाइयों के लिए हैं जो आधार सेवा केंद्र लेने की तैयारी कर रहे हैं। तो दोस्तों, मैं बताना चाहूँगा कि आधार सेवा केंद्र लेने के लिए सबसे पहले आपको आधार supervisor या ऑपरेटर का जो एग्ज़ाम होता है उसका एग्ज़ाम पास करके एक आधार supervisor या ऑपरेटर का सर्टिफिकेट लेना होगा। उसके बाद आपको बैंक बीसी की आवश्यकता होगी, तो बैंक बीसी भी आपको लेनी पड़ेगी। तो मैं आपको आधार supervisor या ऑपरेटर का एग्ज़ाम किस तरह होता है और उसकी तैयारी आप कैसे करेंगे उसके विषय में एक कंप्लीट वीडियो लेकर आए हैं। तो दोस्तों, वीडियो में बने रहिएगा। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें और हाँ, अगर आप चैनल में नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा ताकि आने वाली हर वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले आपके मोबाइल पर मिल जाए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पे क्वेश्चन है, सबसे पहला सबसे पहला क्वेश्चन है, इनमें से किसे रजिस्ट्रार द्वारा नहीं किया जाना चाहिए? तो रजिस्ट्रार द्वारा किसे नहीं किया जाना चाहिए, क्या नहीं किया जाना चाहिए? तो आपको ऑप्शन मिलेंगे कि क्षेत्र निष्पा क्षेत्र स्तर निष्पादन, निगरानी और लेखा परीक्षा के लिए जिम्मेदार, अपनी वेबसाइटों पर आधार नामांकन और अद्यतन के बारे में पर्याप्त जानकारी प्रदर्शित करें, आधार नामांकन या अपडेट के अलावा अन्य किसी भी प्रयोजन के लिए नामांकन के दौरान एकत्र की गई जानकारी का उपयोग करें। और चौथा ऑप्शन कह रहा है, परिसर को कब्जे में लेने के मामले में यह आवश्यक है कि UIDAI उचित अनुमति दे। तो यहाँ पे क्वेश्चन कह रहा है कि इनमें से किसे या रजिस्ट्रार द्वारा नहीं किया जाना चाहिए। तो रजिस्ट्रार द्वारा या किसके द्वारा नहीं किया जाना चाहिए, तो आपको कंप्लीट सही ऑप्शन देना है कि अपनी वेबसाइटों पर आधार नामांकन और अद्यतन के बारे में पर्याप्त जानकारी प्रदर्शित करें। ये प्र-, आपको प्रदर्शित नहीं करना है, आपको नहीं करना है या रजिस्ट्रार द्वारा नहीं किया जाना है। यही ऑप्शन आपको दूसरे नंबर का सेलेक्ट करना है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि आधार नामांकन या अपडेट के लिए यहाँ पे ब्लैंक स्थान है में विनिर्दिष्ट रजिस्ट्रार को हर समय आचार संहिता का पालन करना चाहिए। तो आचार संहिता का पालन किस अधिनियम के तहत करना चाहिए? कह रहा है आधार नामांकन या अपडेट के लिए में निर्दिष्ट, यानी किस धारा में निर्दिष्ट है। तो आपको ऑप्शन सेलेक्ट करना है कि आधार अधिनियम 2016 और आधार अधिनियम में विनिर्दिष्ट रजिस्ट्रार को हर समय आचार संहिता का पालन करना चाहिए। आपको पहला ऑप्शन आधार अधिनियम 2016 और आधार विनियम चूज करना है। आधार अधिनियम 2016 वाला ऑप्शन आपको अधिकतर मिलेगा, यही आपको चूज करना है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन कह रहा है दोस्तों कि एजेंसियों के आवेदनों को, सॉरी, एजेंसियों के आवेदनों का मूल्यांकन करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा जिम्मेदार है और योग्य एजेंसियों को नामांकन एजेंसियों ईए के रूप में सूचीबद्ध करता है। तो एजेंसियों के जो आवेदन होते हैं उनका मूल्यांकन करने के लिए इनमें से कौन जिम्मेदार होता है? तो जो एजेंसी होती हैं उनका मूल्यांकन करने के लिए रजिस्ट्रार और UIDAI जो ईए के रूप में क्या होते हैं, सूचीबद्ध होते हैं, ये आवेदनों का मूल्यांकन करते हैं, वही जो है कार्य करते हैं। तो ऑप्शन आपको दूसरे नंबर का रजिस्ट्रार और UIDAI select करना है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है रजिस्ट्रार की मूल जिम्मेदारी क्या है? तो जो रजिस्ट्रार होते हैं जो आधार के लिए, आधार के लिए अथॉरिटी देते हैं, वो उनकी जिम्मेदारी क्या होती है? तो उनकी जिम्मेदारी होती है आधार अधिनियम 2016 और आधार विनियम का पालन करना, ये भी जिम्मेदारी होती है। और इनरोलिंग एजेंसियों को किराए पर लें या संलग्न करें और उसके कामकाज को मॉनिटर करें, ये रजिस्ट्रार की जिम्मेदारी होती है। और सुनिश्चित करें कि क्या नामांकन और अद्यतन संचालन करने के लिए उनके द्वारा नियोजित या नियुक्त कोई भी नामांकन एजेंसी और या व्यक्ति प्रमाणित है। तो ये कार्य सारे किसके होते हैं? रजिस्ट्रार के होते हैं। तो इसलिए आप ये सारे कार्य रजिस्ट्रार के ही होते हैं। तो आपको ऑप्शन क्या, उत्तर क्या देना है, ऊपर के सभी। ठीक है, यही ऑप्शन आपको देना है क्योंकि यही रजिस्ट्रार की मूल जिम्मेदारी होती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है दोस्तों, कह रहा है कौन सा व्यक्ति या संस्था निम्नलिखित में से बीच एक नामांकन एजेंसी बनाने के लिए पात्र है? तो जो नामांकन एजेंसी बनाई जाती है, इनरोलमेंट एजेंसी बनाई जाती है, तो उनके लिए कह रहा है कि कौन सी संस्था पात्र होती है। तो उसके लिए कोई भी व्यक्ति रजिस्ट्रार या UIDAI द्वारा निर्दिष्ट RFE में नामांकन एजेंसी के उल्लिखित शर्त को पूरा करने वाला हो तो वही जो है नामांकन एजेंसी बनने के लिए पात्र है। ठीक है दोस्तों, यानी जो भी व्यक्ति रजिस्ट्रार या UIDAI द्वारा निर्दिष्ट जो नियम होते हैं RFE में नामांकन एजेंसी के शर्त होते हैं, उनको अगर वो पूरा करता है तो वो नामांकन एजेंसी बनने की योग्य है। इस ऑप्शन को आपको सेलेक्ट करना है का नंबर का। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन कह रहा है दोस्तों, निम्नलिखित में मानदंडों में से किस व्यक्ति को एक पर्यवेक्षक की भूमिका के लिए योग्य होने के लिए अर्हता प्राप्त करना चाहिए? अब नंबर एक कह रहा है उम्र, उम्र 18 वर्ष और उससे ऊपर होनी चाहिए। और नंबर दो कह रहा है टेन प्लस टू पास होना चाहिए। नंबर तीन कह रहा है आधार नामांकन आधार नंबर होना चाहिए। और नंबर चार कह रहा है एक परीक्षण और प्रमाणन एजेंसी से पर्यवेक्षक प्रमाण पत्र प्राप्त किया हुआ होना चाहिए। और नंबर पाँच कह रहा है बेसिक कंप्यूटर में प्रमाण पत्र होना चाहिए। दोस्तों, अब इसके लिए जो मानदंड होते हैं पर्यवेक्षक की भूमिका के लिए, तो सबसे पहले तो होना चाहिए कि उम्मीदवार जो हो वो 18 वर्ष की कम आयु का ना हो, यानी 18 वर्ष से ऊपर की ही उसकी उम्र होनी चाहिए। और दूसरे नंबर में उसकी क्वालिफिकेशन तो कम से कम इंटरमीडिएट होनी ही चाहिए। तीसरे में कह रहा है आधार नंबर, बिना आधार नंबर के आपकी बायोमेट्रिक नहीं लगेगी। Aadhaar number is very important, तो आधार नंबर भी बहुत ज़रूरी है। चौथे नंबर में कह रहा है एक परीक्षण और प्रमाणन एजेंसी से पर्यवेक्षक प्रमाण पत्र, तो बिना आपके Aadhar Supervisor सर्टिफिकेट के आपको आधार एनरोलमेंट का कार्य नहीं मिल सकता, क्योंकि उसी के हिसाब से आपकी क्रेडेंशियल बनेगी। ठीक है दोस्तों, तो बिना सर्टिफिकेट के आपकी क्रेडेंशियल नहीं बन सकती, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और इसमें पांचवा कह रहा है बेसिक कंप्यूटर में प्रमाण पत्र, तो बेसिक कंप्यूटर में प्रमाण पत्र होने की कोई आवश्यकता नहीं है, आपको कंप्यूटर का नॉलेज होना चाहिए बस। ठीक है, तो आपको इसलिए पहला, तीसरा, दूसरा, चौथा, ये ऑप्शन आपको पहला वाला, दूसरा, तीसरा, चौथा और चौथा, ये नंबर हैं, ये नंबर के जो कथन है वो सही है, इसलिए आपका तीसरा क्वेश्चन, सॉरी तीसरा कथन चूज करना है। ठीक है दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन कह रहा है ई ए, ई ए का मतलब होता है एनरोलमेंट एजेंसी। ठीक है, ई ए, ई ए पर्यवेक्षक के रूप में उसकी या उसके भूमिका शुरू करने से पहले निम्न में से एक व्यक्ति को क्या प्राप्त होना चाहिए? तो जो ई ए पर्यवेक्षक के रूप में जो भूमिका शुरू करना चाहता है, अपनी, अपने को ई ए बनना चाहता है, तो उसके लिए क्या होना चाहिए? तो उसके लिए स्थानीय भाषा, कीबोर्ड और साथ में लिप्यंतरण सहज होना चाहिए, यानी उसको स्थानीय भाषा का ज्ञान होना चाहिए और साथ में लिप्यंतरण सहित, यानी बात करने के लिए एकदम वहाँ डीलिंग अच्छी होनी चाहिए, तो वो जो है ई ए पर्यवेक्षक के रूप में कार्य कर सकता है। यही योग्यता होनी चाहिए। आपको तीसरा नंबर सेलेक्ट करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कह रहा है निम्न निम्न में से कौन सा नामांकन केंद्र में परीक्षण आधार ग्राहक के साथ लैपटॉप या डेस्कटॉप की स्थापना के लिए जिम्मेदार? तो दोस्तों, जो आधार सेवा केंद्र में परीक्षण आधार ग्राहक के साथ लैपटॉप या डेस्कटॉप की स्थापना करता है वो होता है ऑपरेटर या supervisor. ऑपरेटर या supervisor यानी पर्यवेक्षक। बिना ऑपरेटर या सुपर ऑपरेटर या supervisor के आपकी जो आधार एनरोलमेंट वाली मशीन होती है वो ओपन नहीं होगी।
supervisor की फिंगर लगती है, उसकी बायोमेट्रिक होती है, उसके बाद ही डिवाइस ओपन होती है, तभी आप नामांकन कर पाएंगे। तो आपको यही ऑप्शन चूज करना है, ऑपरेटर या पर्यवेक्षक। प्राधिकरण, रजिस्ट्रार, आईटी टेक्नीशियन, इनकी ज़रूरत नहीं होती है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन कह रहा है दोस्तों, पर्यवेक्षक को नामांकन एजेंसी के पास आवश्यक दस्तावेजों के साथ अपना बोर्डिंग फॉर्म जमा करना होगा, जो बाद जो बाद में इस फॉर्म को सत्यापन के लिए संबंधित को प्रस्तुत करता है। तो संबंधित को, संबंधित प्राधिकरण के क्षेत्रीय कार्यालय को प्रस्तुत करता है। ठीक है, प्राधिकरण के क्षेत्रीय कार्यालय को प्रस्तुत करता है। कौन होता है? वो होता है जो पर्यवेक्षक होता है। पर्यवेक्षक जो दस्तावेज को ऑन बोर्डिंग फॉर्म जमा करना करता है और उसके बाद में फॉर्म को सत्यापन के लिए प्राधिकरण के क्षेत्रीय कार्यालय में वो जमा करता है। ठीक है, ये ऑप्शन आपको चूज करना है। चलिए अगला क्वेश्चन है, कहता है निम्नलिखित में से कौन सा ऑपरेटर या पर्यवेक्षक ऑनबोर्डिंग के दौरान नामांकित उपयोगकर्ता के रूप में विचार योग्य है? तो ऑपरेटर या पर्यवेक्षक ऑनबोर्डिंग के दौरान जो नामांकित उपयोगकर्ता के रूप में विचार योग्य होता है, इनमें से ऑप्शन आपको ऑपरेटर या supervisor जिसका बायोमेट्रिक सत्यापन सफलतापूर्वक पूरा हो चुका है और नामांकन क्लाइंट में संग्रहित है। जो नामांकन क्लाइंट में संग्रहित हो जाता है और उसका बायोमेट्रिक हो जाता है, वो जो है ऑनबोर्डिंग कर सकता है, वही विचार योग्य होता है। आपको चौथा ऑप्शन सेलेक्ट करना है। बाकी इसमें ऑप्शन आपके तीन दिए दे रहे हैं कि एक उपयोगकर्ता जो आधार के नामांकन पाने के लिए नामांकन केंद्र में उपस्थित है, ऐसा नहीं, बिना आईडी ऐसे नहीं बढ़ती है कि आप जाओ तुरंत ले आओ। ठीक है, दूसरा ऑप्शन कह रहा है एक उपयोगकर्ता जो नामांकन प्रपत्र भरता है आधार पाने के लिए, नहीं, एक उपयोगकर्ता जो अन्य निवासियों का परिचय कराता है जो पी ओ आई या पी ओ ए को प्रस्तुत नहीं कर सकते। तो ये आ, कथन इम्पोर्टेंट नहीं है, ऑप्शन आपका चौथा ही सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है, परिचयकर्ता आधारित नामांकन के मामले में दी गई कौन सी अतिरिक्त जानकारी को एकत्र करना चाहिए? नंबर एक कह रहा है परिचयकर्ता के हस्ताक्षर, परिचयकर्ता का अंगूठे का निशान, और नंबर तीन परिचयकर्ता का आधार संख्या। तो ये जो परिचयकर्ता आधारित नामांकन होता है, एच ओ डी जिसको कहते हैं, जो परिचयकर्ता है तो उसके परिचयकर्ता के हस्ताक्षर लगते हैं, अंगूठे का निशान लगता है और उसका आधार संख्या लगता है। ये जानकारी ली जाएगी, इसलिए आपको ऑप्शन चौथा नंबर दिए गए सभी विकल्प चूज करना है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है नामांकन केंद्र के प्रबंधन का हिस्सा ले होने के नाते निम्न में से एक पर्यवेक्षक को क्या करना चाहिए?
अगर वो नामांकन केंद्र का एक प्रबंधन का हिस्सा है तो उसके बाद भी उसको क्या करना चाहिए? आधार क्लाइंट पर हर साल हर नामांकन पर साइन आउट करें। बिल्कुल। नए निवासियों जिन्होंने कभी नामांकन नहीं किया है का नामांकन सुनिश्चित करने के लिए आधार सुविधा खोजें का उपयोग करें। सुविधा सुनिश्चित करें कि प्रत्येक नामांकन, आधार नामांकन या अद्यतन के बाद ऑपरेटर अपनी बायोमेट्रिक पुष्टि प्रदान करता है, ये भी सही। आपको इसमें दिए गए सही सभी विकल्प का चयन करना है, यही आपको ऑप्शन सही है। ठीक है, आप क्वेश्चन पढ़ेंगे उसका ऑप्शन आपको समझ में आ जाएगा। अगला प्रश्न कह रहा है कि पर्यवेक्षक यह सुनिश्चित करता है कि नामांकन स्टेशन प्रत्येक, यहाँ पे ब्लैंक स्थान है, प्रत्येक में कम से कम एक बार समकालिक हो, तो यानी प्रत्येक दस दिन में एक बार समकालिक हो। दस दिन ऑप्शन आपको चूज करना है इस आप क्वेश्चन का दस दिन। ठीक है, अगला क्वेश्चन कह रहा है पर्यवेक्षक को निम्नलिखित में से कौन सा बैकअप सिंक और डेटा भेजने के लिए सुनिश्चित करना चाहिए? नंबर एक कह रहा है बाय हार्ड डिस्क पर दिन में दो बार नामांकन डेटा का बैकअप लें। ठीक है, नंबर दो कह रहा है अपने व्यक्तिगत ईमेल आईडी पर दैनिक नामांकन विवरण भेजें, ये तो वैसा नहीं किया जाता है। तीसरा नंबर कह रहा है हर दस दिनों में कम से कम एक बार, कम से कम एक बार नामांकन स्टेशन को सिंक करें। हाँ, ये ऑप्शन ये सही है। और नंबर चार कह रहा है भेजे गए डेटा के लिए एक रजिस्टर बनाए हुआ गूगल क्लाउड पर सभी डेटा सुनिश्चित करें, ये सही है। तो आपको पहला, तीसरा और चौथा यही आ, ये जो है कार्य जो हैं करने चाहिए, यही सही है। तो आपको दूसरा नंबर का ऑप्शन सेलेक्ट करना है। ठीक है, पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि दिन के अंत में पर्यवेक्षक को ऑपरेटर को उसके द्वारा बनाई गई नामांकन पैकेट की समीक्षा करने की अनुमति देनी चाहिए। तो ये आपको नहीं करना है, ये गलत है, ऐसा नहीं किया जाता है कि दिन के अंत में पर्यवेक्षक को ऑपरेटर को उसके द्वारा बनाई गई नामांकन पैकेज की समीक्षा करने की अनुमति देनी चाहिए, गलत, ऐसा नहीं करना चाहिए। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है। क्वेश्चन कह रहा है नामांकन डेटा में दर्ज की गई किसी भी त्रुटि के मामले में निम्न में से क्या किया जाना चाहिए? तो नामांकन डेटा में जब त्रुटि हो जाती है तो उसके मामले में निवासी को सूचित करना चाहिए कि सुधार समय सीमा के भीतर नामांकन केंद्र में आए, कि जो सुधार समय सीमा होगी उसी के अंदर आके वो अपना नामांकन केंद्र में आके अपनी सुधार करवा ले आधार का जो भी त्रुटि पाई गई है। ठीक है, तीसरा ऑप्शन आपको सेलेक्ट करना है इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन कह रहा है निम्न क्रियाओं में से कौन सा एक पर्यवेक्षक को दिन के अंत में करना चाहिए? तो जो निम्न क्रिया, कौन सी क्रिया ऐसी है जो पर्यवेक्षक को दिन के अंत में करनी चाहिए? प्राधिकरण को मेल भेजना चाहिए, नहीं। दिन भर के नामांकित निवासियों को थोक एसएमएस भेजे, बिल्कुल नहीं। ऑपरेटर से कहें उसका उसकी उंगली के निशान देकर साइन ऑफ करे, नहीं। उसकी या उसके फिंगर प्रिंट देकर हस्ताक्षर करे। ये आपको क्या करना है पर्यवेक्षक का कार्य होता है कि उसके फिंगरप्रिंट को देकर हस्ताक्षर करवाने चाहिए। ये दिन के अंत में उसका कार्य होता है supervisor का, ठीक है। ऑप्शन पहला नंबर आपको चूज करना है। अगला क्वेश्चन है, एक पर्यवेक्षक नामांकन केंद्र पर कार्यों की निगरानी और लेखा परीक्षा करता है। लेखा परीक्षा प्रक्रिया पूरी टीम की मदद कैसे करती है? तो जो पर्यवेक्षक होता है वो नामांकन केंद्र पर कार्यों की निगरानी और लेखा परीक्षा करता है और लेखा परीक्षा प्रक्रिया पूरी टीम की मदद करती है। कैसे? कि नामांकन के संचालन और डेटा की गुणवत्ता के सुधार क्षेत्रों की पहचान करे। ये ऑप्शन आपको देना है। वो ये लेखा परीक्षा प्रतिक्रिया टीम की मदद करती है, ठीक है। नामांकन के संचालन और डेटा की गुणवत्ता के सुधार क्षेत्रों की पहचान करें, आपको तीसरा ऑप्शन सेलेक्ट करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है, एक operator या पर्यवेक्षक कौन है? एक operator या पर्यवेक्षक कौन होते हैं? तो जो operator या पर्यवेक्षक वो होते हैं कि नामांकन केंद्रों पर नामांकित नामांकन केंद्रों पर नामांकन निष्पादित करने के लिए एक नामांकन एजेंसी द्वारा नियोजित एक व्यक्ति होता है। operator या पर्यवेक्षक नामांकन एजेंसी द्वारा नियोजित एक व्यक्ति होता है, ठीक है। आपको ये तीसरा ऑप्शन सेलेक्ट करना है, तीसरा नंबर सही है। अगला क्वेश्चन है, एक व्यक्ति का operator या पर्यवेक्षक की भूमिका के लिए निम्न में से कौन सा मान पात, पात्रता मानदंड है? तो जो operator या पर्यवेक्षक की भूमिका के लिए पात्रता मानदंड होती है वो कौन सा होता है कि व्यक्ति को एक परीक्षण और प्रमाणन एजेंसी से operator या पर्यवेक्षक प्रमाण पत्र प्राप्त होना चाहिए। तो जो आधार सेवा केंद्र लेना चाहता है उसके लिए Aadhar Supervisor या operator का सर्टिफिकेट होना उसके लिए बहुत ज़रूरी है। इसलिए आपको ये क्वेश्चन का चौथा आंसर सेलेक्ट करना है। बिना operator या supervisor सर्टिफिकेट के आपको आधार सेवा केंद्र नहीं मिल सकता है। चलिए अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, निवासी के आधार नामांकन या अद्यतन फॉर्म की जांच करते समय एक operator या पर्यवेक्षक को निम्न में से क्या सुनिश्चित करना चाहिए? तो जो निवासी के आधार या नामांकन या अद्यतन फॉर्म की जांच करते हैं करते समय operator या पर्यवेक्षक को कार्य करना चाहिए वो होता है कि सत्यापनकर्ता के हस्ताक्षर। बिना सत्यापनकर्ता के हस्ताक्षर के आपका एनरोलमेंट सक्सेस नहीं होगा, एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। सत्यापनकर्ता के हस्ताक्षर आपको ऑप्शन तीसरा नंबर सेलेक्ट करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है, operator को यह सुनिश्चित करना चाहिए कि उसके बायोमेट्रिक्स और आइरिस को कैप्चर करते समय निवासी की स्क्रीन बंद हो। तो दोस्तों, जो operator जब काम करता है, बायोमेट्रिक आइरिस लेता है, तो उस समय निवासी की स्क्रीन बंद नहीं होनी चाहिए। ये आपको ऑप्शन नंबर दूसरा नहीं सेलेक्ट करना है, ये कार्य नहीं होता है। ये तो ऑप्शन आप भी दे सकते हैं, आंसर आप भी दे सकते हैं कि नहीं कर होनी चाहिए। चलिए अगला क्वेश्चन है। क्वेश्चन कह रहा है, operator को निवासी से कहना चाहिए कि जो डेटा दर्ज किया जा रहा है उसे जांच ले और उसे बंद करने से पहले निवासी के साथ जनसांख्यिकी डेटा की समीक्षा करनी चाहिए। जब डेटा दर्ज किया जाता है तो निवासी से बिल्कुल कहना चाहिए कि आप अपनी डिटेल चेक कर लें, उसके बाद ही समीक्षा करेंगे, आप फाइनल करेंगे। ठीक है, सच पर आपको सिलेक्ट करना है। अगला क्वेश्चन कह रहा है, आंगनबाड़ी आशा कार्यकर्ता के मामले में जो एक C E L C operator बनना चाहता है उसकी या उसके न्यूनतम योग्यता क्या होना चाहिए? तो जो C E L C operator बनने वाले होते हैं उसके लिए आप क्वालिफिकेशन जो होती है वो दसवीं पास ही होती है और आधार supervisor ऑपरेटर के लिए बारहवीं मानी जाएगी। ठीक है, आंगनबाड़ी आशा कार्यकर्ता के मामले में जो सी सी ई एल सी बनना चाहता है उसके लिए दस वर्ष दसवीं पास होना बहुत आवश्यक है। चलिए अगला क्वेश्चन है। क्वेश्चन है, निम्न में से किसके पास ऑपरेटरों के ऑनबोर्डिंग को स्वीकार या अस्वीकार करने का अधिकार है? तो जो ऑनबोर्डिंग फॉर्मों को स्वीकार या अस्वीकार करने का अधिकार होता है वो यू I D I के क्षेत्रीय कार्यालय को होता है। यू I D I के क्षेत्रीय कार्यालयों को ऑनबोर्डिंग के फॉर्मों को स्वीकार या अस्वीकार करने का अधिकार होता है। वही स्वीकार करता है कि ये आ, सेवा केंद्र के काम योग्य है या नहीं, देना है या नहीं, यू I D I का मेन कार्य होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कहता है एक बच्चे का नामांकन करने के लिए निम्न में से क्या उपयोग किया जाता है? तो जो बच्चे का नामांकन करता है वो आंगनबाड़ी द्वारा सी ई एल सी द्वारा किया जाता है। तो उसमें C E L C tablet मिला करता है, सी ई एल सी के माध्यम से वो नामांकन करते हैं। ठीक है, सी ई एल सी के माध्यम से नामांकन करने के लिए एक डिवाइस ये उपयोग की जाती है। चलिए अगला क्वेश्चन है। क्वेश्चन है, निम्न में से आधार क्लाइंट ऑपरेटर में से सॉफ्टवेयर में से एक C E L C operator जोड़ने के लिए क्या किया जाता है? तो जो आधार क्लाइंट सॉफ्टवेयर में C E L C operator जोड़ने के लिए कार्य होता है वो होता है ऑपरेटर के बायोमेट्रिक्स लेना। ऑपरेटर के बायोमेट्रिक्स पहले लिए जाते हैं, उसके बाद C E L C operator जोड़ा जाएगा। बिना बायोमेट्रिक के आप C E L C operator नहीं जोड़ सकते। आपको ऑपरेटर के बायोमेट्रिक्स ले यही ऑप्शन चूज करना है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन कह रहा है सत्यापनकर्ता कौन है? तो सत्यापनकर्ता कौन होता है, ये शायद क्वेश्चन पहले भी बताया गया है। सत्यापनकर्ता वही होता है कि जो निवासी द्वारा प्रस्तुत दस्तावेज और नामांकन या अपडेट फॉर्म की पुष्टि करता है, वही सत्यापनकर्ता कहलाता है। ठीक है, जो निवासी द्वारा, निवासी के द्वारा जो दिए गए दस्तावेज होते हैं उनकी वो पुष्टि करता है, वो सत्यापनकर्ता कहलाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित के बीच कौन अच्छी तरह से सत्यापनकर्ता की भूमिका के लिए उपयुक्त है? तो जो सत्यापनकर्ता की भूमिका के लिए उपयुक्त होता है वो होता है सेवानिवृत्त सरकारी कर्मचारी अधिकारी। तो जो सेवानिवृत्त सरकारी अधिकारी होते हैं उन्हीं को वेरीफायर बनाया जाता है एनरोलमेंट एजेंसी आधार सेवा केंद्र में। वही जो है सत्यापनकर्ता की एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, उन्हीं को की जिम्मेदारी होती है, उन्हीं को कार्य दिया जाता है, वही वेरीफायर बन सकते हैं। आपको सेवानिवृत्त सरकारी अधिकारी सेलेक्ट करना है। चलिए अगला क्वेश्चन है, निवासी द्वारा प्रस्तुत निम्नलिखित में दस्तावेजों में से कौन सा पीओए के रूप में सत्यापन प्रयोजन के लिए स्वीकार है? तो निवासी द्वारा जो निम्न दस्तावेज दिए जाते हैं वो पीओए प्रूफ ऑफ एड्रेस के रूप में जो सत्यापन करता है, तो उसके लिए कौन सा दस्तावेज स्वीकार होगा? वो होगा कि बिजली का बिल जो तीन महीने से अधिक पुराना ना हो, उसमें वो सत्यापन के रूप में कार्य कर सक, हो सकता है कि उसको सत्यापित किया जा सकता है प्रूफ ऑफ एड्रेस के, के रूप में, पीओए के रूप में, और उसमें एड्रेस का होना बहुत ज़रूरी है बिजली बिल में, तभी वो स्वीकार किया जाएगा। तो दोस्तों ये था आधार Supervisor या ऑपरेटर के महत्वपूर्ण प्रश्नों का संकलन। आशा करता हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें, और अगर आप चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।